तो प्रबाद बच्चों मैं खुशबुश अर्मा आज की ओनलाइन ग्लासिस में आपका स्वागत करती हूँ बच्चों आज हम हिंदी व्याकरण के अंतरगत पढ़ने वाले हैं पत्र लेखन जिसमें हम आज आपजारिक पत्र के विशे में जानेंगे पत्र लेखन पत्र लेखन की बात करें बच्चों तो हमारे पत्र लेखन की जो परमपरा है वह अत्यांत ही पुरानी है यह परमपरा द्वापरियुक से चली आ रही है जो आज तक चल रही है सबसे पहले रुक्मणी ने अपनी सहायता के लिए कृष्ण को प्रेम पत्र लिखा ततपश्यात यह परमपरा आगे बढ़ती गई और हमने जवाहरलाल नहरू के पत्र अपनी पुत्री के नाम पढ़े महात्मा गांधी के पत्रों को भी हमने जाना तो इस तरह से पत्र लिखन की परमपरा आगे बढ़ती गई आईए जानते हैं पत्र लेखन के विशे में विस्तार से मन का विचार हो या दिल की बाद कलम उठाओ, करो पत्र लिखने की शुरुआत पूर्व समय में दूर रहने वाले अपनी संबंधियों अथ्वा मित्रों की कुशलता जानने के लिए तथा अपनी कुशलता का समाचार देने के लिए पत्र का उप्योग किया जाता था बच्छो पूर्व समय में संचार के साधन के रूप में पत्र अत्यानते ही महत्तुपूर्ण था उस समय आधुनिक साधन जो की आज उपलब्दे हैं जैसे टेलिफोन, मुबाइल, इमेल ये सब चीजे नहीं थी और पत्र के माध्यम से ही व्यक्ति एक दूसरे के हालचाल को जानते थे पहले एक स्थान से दूसरे स्थान तक संदेशो को भेजने के लिए एक ही साधन हुआ करता था और वह था पत्र पत्र के लिए बच्चो डाक विभाग, भारत सरकार नहीं डाक विभाग का घटन किया जिसका मुख्य कार्य होता था पत्रों को एक निश्चित स्थान तक पहुँचाना और इसकी बदले में हम आपको डाक टिकट के रूप में एक शुलक देना होता था बच्चो जो पत्र हम भेजते थे उस पर डाक टिकट लगानी होते थी पत्र क्या है? एक व्यक्ति द्वारा भावना रूपी शब्दों को दूसरे व्यक्ति के समक्ष लिखकर प्रकट किया जाता है उसे पत्र कहा जाता है एक पत्र के द्वारा अपनी बात व्यक्ति विशेश तक पहुँचाई जाती है जिसके बाद पत्र ग्रहन करने वाला व्यक्ति के द्वारा इसका उत्तर पत्र के मार्ध्यम से दिया जाता है अर्था दो व्यक्तियों की यो में आपस में बार्चीत संचार का माध्याम, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का माध्याम पत्र है पत्र को हम चिठी भी कहते हैं पत्र बच्यों मुख्य तह दो प्रकार के होते हैं अपचारिक पत्र अनपचारिक पत्र जो पत्र किसी विशेश कारे के लिए उन लोगों को लिखे जाते हैं जिनसे हमारा कोई व्यक्तिगत संबन्द नहीं होता है, कोई रिष्टा नहीं होता है वे पत्र अपचारिक पत्र कहलाते हैं सभी सरकारी वा कारिया इली पत्र अपचारिक पत्रों के अन्तरगर आते हैं अपचारिक पत्रों के भी प्रकार होते हैं बच्चों जो मुखेता है इस प्रकार से हैं व्यावसाईक पत्र, सम्पादिक पत्र, सरकारी पत्र और प्रात्ना पत्र पत्र लेकर करते हैं बच्चों हमें कुछ बातों का विशिश रूप से ध्यान देना चाहिए जो इस प्रकार से हैं पत्र की भाशा, आसान, इस्पष्ट तथा प्रभावी होनी चाहिए विराम चिन्यों का उचित प्रयोग होना चाहिए सबसे पहले पत्र की बाईयोर अपना पता तथा तिथी लिखनी चाहिए उचित संबोधन का प्रयोग करना चाहिए जैसे आपचारिक पत्र में हम लिखते हैं बचों महोदय, महोदया, श्रीमान, श्रीमती, मान्यवर, आदी आपचारिक पत्रों में बचों अभिभार्दन नहीं होता है आपचारिक पत्रों में विश्य लिखना अनिवार्य होता है आपचारिक पत्रों के समापन में जब पत्र का समापन किया जाता है तो अधिकतर धन्यवाद शब्द का प्रयोग किया जाता है आए बचो अब हम देखते हैं आपचारिक पत्र का प्रारूप सबसे पहले बच्चों भेजने वाले का पता लिखा जाता है जो कि पत्र के बाई और लिखा जाता है उसके बाद पत्र लिखने की तिथी लिखी जाती है तत्पस्चात पत्र के बाई और सेवा में लिखना चाहिए अगली पंक्ती में जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका पद लिखना चाहिए और ततपश्याद उसका पता लिखना चाहिए कि आप किस कारियाले को पत्र लिख रहे है और वह कारियाले कहां स्थित है उसके बाद बच्चों हमें विशय लिखना चाहिए कि हमारे पत्र लेखन का विशय क्या है अगली पंगती में संबोधन के रूप में हमें महोदय, महोदया, श्रीमान, श्रीमती, मानने वर इत्यादी जो भी संबोधन उचित हो बच्चों वो लिखना चाहिए तत्पश्यात प्रथम अनुछेद में पहला अनुछेद जो हमारा होता है उसमें अपना परिचे देना चाहिए इसे एक दो वाक्यों में इस पश्ट करना चाहिए बच्छो अगली अनुछेद में अपने पत्र के विशय के विशय में विस्तार से हमें वर्णनन करना चाहिए इसके लिए भी बच्छो एक या दो अनुछेद परियाप्त होते हैं तत्पश्चाथ हमें निदान की कारवाही के लिए अनुरोध करना चाहिए और अंत में हमें धन्यवाद ग्यापन करना चाहिए पत्त की समाप्ती में अगली पंती में बाईयोर पत्त की विशे की अनुसार भवदीर भवदिया आपका आज्याकारी शिष्य आपकी आज्याकार नीशिष्य इत्यादी जो भी विश्यवस्तु के अनुरूप हो उसे लिखना चाहिए इसके पश्याथ अगली पंक्ती में अपना नाम लिखना चाहिए तथा अपना पता और यदि आप कक्षा में स्कूल में पत्र लिख रहे हैं तो अपनी कक्षा लिखने चाहिए इस तरह से बच्चों यह आपका आप्चारिक पत्र का प्रारूप है इसी के साथ हमारा पत्र लिखन के अंतरगत आपचारिक पत्र आज यहीं समाप्त होता है आशा करती हूँ कि आपको आपचारिक पत्र समझ में आया होगा धन्यवाद